Good morning students. तो बेटा कल हम लोगों ने एक नया चैप्टर स्टार्ट किया था मेटल्स एंड Non-metals, जिसमें जनरल प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी मेटल्स के बारे में। So today we are going to discuss about the non-metals. So सबसे पहले Non-metals की कुछ प्रॉपर्टीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो मेटल्स जनरली हमारे ग्रुप 1, ग्रुप 2 और डी ब्लॉक के एलिमेंट्स और पी ब्लॉक के कुछ एलिमेंट्स, लेकिन Non-metals हमारे कहाँ पे होते हैं? पी ब्लॉक के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी है electronic configuration of non-metal. जो Non-metals होते हैं, जो एटम्स होंगे Non-metals के, उनमें जनरली 4 से 8 इलेक्ट्रॉन आप लोगों को मिलेंगे generally in the outermost shell. For example carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon. You can see over here, ठीक है ना, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो जनरली 4 से 8 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे। कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज आपको बतानी चाहिए। Non-metal जो होते हैं ब्रिटल होते हैं, बहुत जल्दी टूट जाते हैं, इतनी स्ट्रेंथ नहीं होती जितनी मेटल्स की होती है। Non-metals are not ductile. Not ductile का मतलब आपको पता ही है क्या होता है कि इनकी वायर्स नहीं बनाई जा सकती। And the third property is जो Non-metals होते हैं बैड कंडक्टर होते हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी के, लेकिन जो मेटल्स थे हमारे वो गुड कंडक्टर्स होते थे हीट और इलेक्ट्रिसिटी के, क्योंकि वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन के लिए अपना वैलेंस इलेक्ट्रॉन रिस्पॉन्सिबल होता था। और हीट के लिए भी क्या होते हैं, ये जब आप मेटल के एक एंड को गर्म करना स्टार्ट करते हो तो दूसरा एंड इजीली गर्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जो वाइब्रेट करते हैं वो हीट को क्या करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं एक एटम से दूसरे एटम की तरफ, ठीक है ना, इसलिए वो हॉट हो जाता है पूरा का पूरा। लेकिन Non-metals जो है वो बैड कंडक्टर होते हैं हीट के और इलेक्ट्रिसिटी के, दोनों के ही। एक्सेप्शनल केस आ जाता है यहाँ पे Non-metals के केस में ग्रेफाइट का। हम जानते हैं, हम लोग कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में पढ़ा था कि ग्रेफाइट जो है वो गुड कंडक्टर होता है। क्यों? Because of the presence of free electron. क्योंकि कार्बन ग्रेफाइट जो है वो भी तो आ, क्या है, कार्बन का एक एलोट्रोप है। तो जब हम ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर बनाते हैं, layered structure of graphite, you can see over here कि हर एक कार्बन जो है वो 3 कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है। और कार्बन की वैलेंसी कैसी होती है, 4, टेट्रावेलेंट होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन फ्री होता है यहाँ पे, हर जगह पे एक एक इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, तो जिसकी वजह से ग्रेफाइट की क्या होगी, कंडक्टिविटी होगी। नेक्स्ट प्रॉपर्टीज, Non-metals जो है वो नॉन लस्चरस होते हैं एंड कैन नॉट बी पॉलिश्ड, मतलब ये शाइन नहीं करते, इतने शाइनिंग नहीं होते जितने कि मेटल्स होते हैं, ठीक है ना, तो इसलिए नॉन लस्चरस होते हैं। लेकिन एक्सेप्शनल केस यहाँ पे भी आपको दिखाई दे जाएगा, ग्रेफाइट और आयोडीन जो है ऐसे Non-metal हैं जो कि लस्चरस होते हैं, जो शाइनिंग शो करते हैं। आयोडीन अगर आप देखोगे लेबोरेटरी के अंदर क्रिस्टल्स आयोडीन के, सिमिलरली ग्रेफाइट बहुत लस्चरस होता है, शाइनिंग करते हैं। Non-metal जो होते हैं वो कैसे होते हैं, सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड भी हो सकते हैं और गैस भी हो सकते हैं at room temperature. Room temperature बेटा generally at room temperature means 25 degree Celsius, so don't be confuse with R T over here.
Non-metals जो होते हैं जनरली सॉफ्ट होते हैं, ठीक है ना। मैंने पहले ही बताया मेटल्स जो है due to D D overlapping and electrostatic force of attraction की वजह से बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, लेकिन हमारे नॉन मेटल्स जो हैं वो कैसे होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। लेकिन यहाँ पर भी एक्सेप्शनल केस है और एक्सेप्शनल केस जहाँ पे आ जाते हैं वो इंपॉर्टेंट बन जाते हैं कंपटीशन के लिए, क्योंकि नॉन मेटल्स के केस में ही कार्बन का एलोट्रोप हम ले रहे हैं डायमंड, ठीक है ना। और डायमंड एक ऐसा एलोट्रोप है कार्बन का क्रिस्टलाइन फॉर्म में जो कि क्या है, वो बहुत हार्ड है, हार्ड नेचुरल सब्सटेंस है। किसी भी सब्सटेंस को आपको कट करना है तो हम क्या यूज़ करते हैं, डायमंड का यूज़ करते हैं, क्योंकि बहुत हार्ड होता है नेचर में, ठीक है ना। तो कार्बन का एक एलोट्रोप, नॉन मेटल का एक एलोट्रोप जो है बहुत सॉफ्ट है और दूसरा कैसे है, बहुत हार्ड है। नॉन मेटल जो है have generally low melting point and boiling point होता है इनका एज कंपेयर टू मेटल्स। लेकिन एक्सेप्शनल केस है ग्रेफाइट आपके पास, जिसका मेल्टिंग पॉइंट 3730 डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है ना। बहुत हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, क्यों? क्योंकि हाई मोलिकुलर मास की वजह से। आप जब ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर देखोगे, देखोगे लेयर्ड स्ट्रक्चर है और बहुत बड़ा स्ट्रक्चर है, तो इसका मोलिकुलर मास बहुत ज़्यादा होता है, तो मास जितना ज़्यादा होगा मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट उतना ही ज़्यादा होगा, ठीक है ना। और ग्रेफाइट की एक्सेप्शनल बातें कुछ आपको साथ में ये भी पता होना चाहिए, लस्टर शो करते हैं जबकि नॉन मेटल है, गुड कंडक्टर है due to free electrons. And the last property is non metals have low densities. जो नॉन मेटल्स होते हैं उनकी डेंसिटी कम होती है एज कंपेयर टू मेटल। और मेटल में सबसे हाई डेंसिटी मैंने किसकी बताई थी आप लोगों को, मरकरी 13.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है ना। सिर्फ एक एक्सेप्शनल केस यहाँ पे आयोडीन है जिसकी डेंसिटी बहुत हाई होती है। तो ये था हमारा मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। कल एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे, छोटा सा चैप्टर है 4-5 दिन का। ओके बेटा, चलो थैंक यू वेरी मच।